कॉपर का अनलेसिस और नेक्स्ट वीक तो कॉपर लास्ट रेडिंग सेशन 810 पे बंद हुआ है लब अक तीन रुपए की गें के था फ्लैट पॉजिटिव तो चलो देखते हैं चार्ट पे अभी कॉपर कैसे दिख रहा है तो शुरू करते हैं मंतली चार्ट से तो मंतली चा पापर ट्रेड कर रहा है लगबख 43 रूपी अब लगबख 5.6 परसेंट गें के साथ यहां जो हमने लो देखा था इस मैने का 770 के रहों हाई ता लगबख 886 तो लगबख 116 17 रूपए का हमने रेंज देखा है और उपर से अच्छी आसी प्रॉपिड भी बोकिंग में आत तो उनके लिए सला है प्रॉफिट बोक कर लीजेगा यहां अगर कुछ जाता है तो यहां अच्छा खास लिक्विडिशन भी आता है और यहां पैनिक भी क्रियेट हो सकता है नीचे अगर कॉपर आता है 680 या फिर 570 के लेवल पर तो वह लेवल अच्छा रहेगा लॉंग टाइम इंवेस्मेंट के लिए हमारे यहां कॉपर का कोई एटिप नहीं है तो आप कोपर के जो स्तौक से नेकल कर सकते हों कभी भी इंवेस्मेंट नहीं करना चाहिए फ्यूचर श्रिफ स्विंग ट्रेडिंग और शॉट्रम ट्रेडिंग के लिए रहते हैं क्योंकि अगर आप उसमें इंवेस्ट करते हैं तो आपको प्रीमियम का पॉस्ट राइटा उसमें चला जाएगा आपको एड़ देन शायद कुछ भी नहीं मिलेगा अगर आप वह सब आपके आपके रॉट आपको प्रैस फ्यूट्समें कभी इन्वट्र महतना चाहिए शर्फ सविंग ट्रेडिंग के लिए फ्यूटर का हमने लगबग 100 रुपे का रेंज नेका है तो यह दर्शात है कि किस तरह से हो लटेलिटी है मार्केट में उपर का अभी जो टार्गेट है लगबग 949 फुटी को वह अभी तक बचा हुआ है यहां नीचे जो है तो सपोर्ड दिख रहा है वीकली चार्ट पे 761 के अराउंड वहां जो अगर वहां से रिवर्स लाता है तो आप लॉंग पोजिशन ले सकते हैं उस लॉंग पोजिशन का आपका टार्गेट रहेगा 940 प्लस आपका स्टॉप लॉस रहेगा लगबग 720 के सब्सक्राइब को प्राइब करें नीचे और यह जो है यह यह हाई-ट्रेड रहेगी क्योंकि यहां अगर यह कंडिशन मार्क ते तो यह है प्राइज करता है मार्केट को तो यह जो है वो उस में देखने कोमलेगा क्योंकि जो दिमांड आ वह आपे कम हो जाएगी चुपला फिर भी कम था मैं में अगर डिमांड भी नहीं मार्केट में तो श्रिप ट्रेड लीजे लॉंग या शॉट दोनों साइड बही मगए शॉट टम ट्रेड ही लीजे अभी फिलाल मुझे लगता है कि जो इन्वेस्टर ही उन्हें बेट करना चाहिए अगर आपको किसी कारणवाश सिल्वर जो है तो 570 या उनकी उसके अरवन मिलता है तो वह अच्छा लेवल रहेगा वहां से आप स्टार्ट कर सकते हो इतर नेक्स त्री तुफाई यह उपर जो है तो फिर से आपको थावजांड या उसके उपर की लेवल में कॉपर में देख सकते हैं फिलाल मेरी इसला रहेगे विक एस पर विकली और मंत्री चार्ट बोग द इस तरह से डेली चार्ट है यह मुझे लगता है अगर हम सेवन नाइंटी फॉर का जो लेवल है उसको रिस्पेट करते हैं तो हम बाउंस बैक देख सकते हैं एट फिप्टी फाई टू एट फिप्टी रुपीज के तरफ तो जिने रिस्क लेनी है उनके लिए सला रहेगी और यह हाई रिस्क ट्रेड रहेगा इसमें स्टॉप लाज जाने की बहुत जाता संभावना है तो अगर आपको ट्रेड लेना है तो आपको लॉंग करना है कॉपर सेवन नाइंटेन सेवन नाइंटी फाई के आराउंड आपका जो स्टॉपलस रहेगा वह सेवन एटी के नीचे रहेगा और जो आपका टार्गेट रहेगा हु रहेगा । यह मेरा नैक्स्ट वीग का ट्रेडिंग आएडी गा यह यह खोटे जो रिस्क जो हैंडल कर सकते हैं मुन के लिए यह ट्रेड़ आएका मोस्तली आइवल रिपर इंट्रेडिंग गा उन्ग और शोट दो यहां अगर आपको कॉपर में ट्रेड लेनी है तो मेरे हिसाब से वह लॉंग साइड पर होनी कही है आपको लॉंग एंटर करना है 790-95 के अरॉंड अगर हम जो है तो 860 के ऊपर निकल जाते है तो उस सिनायरो में देखने को मिल सकते हैं वह आ सकते हैं अल्रेड़ी हम दो टार्गेट अल्रेड़ी अच्व कर चुके हैं स्रिक 950 का जो टार्गेट है वह बचा है तो वह आ सकता है अगर कॉपर जो एक डेली बेसिस पर क्लोधिंग देता है आपको 950 का टार्गेट भी देखने को मिल सकता है फिलाज जो ट्रेड़ बनता है नेक्स्विक के लिए वह बनता है 790-95 के आराउंड लॉंग करना है और जो टार्गेट है वह रहेगा 850-855 और यह हाई रिस्क ट्रेड है इसमें बहुत ज्यादा 50-50 चांसे से तो अगर आप वह रिस्क ले सकते हो तो बिल्कुल यह ट्रेड में जा सकते हो इतर स्ट्रिक्स टॉप लॉस तो आपको मेरे वीडियो पसंदे तो मेरे चैनल का स प्रेड करना है विटर सब्सक्राइब तो उसकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाहेंगी और थैंक्यू पर वाचिं इस वीडियो